हम सब इंसानों की ज़िंदगी में कई बेसिक नेसेसिटीज़ होती है। उन्हीं फैक्टर्स में से एक अहम फैक्टर हमारी ज़िंदगी में माल है, पैसा है, मनी है।
लोग ये क्यों नहीं सीखते कि अमीर कैसे होते हैं?
अगर किसी को मिलियनर बिलियनर बनना है तो what are the industries according to you?
The more I spend, the more money I have and the more money I have and money is coming to me. Money is coming to me.
लेकिन हम देखते हैं कई इंसान, कई लोग ऐसे हैं जो ये कहने लगते हैं कि बहुत ज़्यादा माल ये इंसान को गुमराह कर देता है, माल ये फितना है, बहुत ज़्यादा माल होना अच्छी बात नहीं है, वगैरह वगैरह। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि ये जो ख्यालात है ये सिर्फ और सिर्फ सिक्के का एक पहलू है। हर सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, ये सिक्के का एक पहलू। सिक्के के दूसरे पहलू पर अगर हम नज़र डालेंगे तो वहां पर आपको मिलेंगे उस्मान बिन अफ्फान रदी अल्लाह अन्हु, जिन्हें गनी का लक़ब मिला था, बिलियनियर सहाबा। अब्दुलरहमान बिन औफ आपको मिलेंगे सिक्के के दूसरे पहलू पे, तलहा बिन उबैदुल्लाह मिलेंगे, साद बिन अबी वक्कास मिलेंगे रदी अल्लाह अन्हुम अजमईन, अल्लाह आप सबसे राज़ी हो। ये बड़े बड़े सहाबा अपने टाइम के बिलियनियर सहाबा, जो बहुत ज़्यादा जिनके पास माल हुआ करता था, उन्होंने हमें ये सीख दी है, ये लेसन दिया है कि बहुत ज़्यादा माल इंसान को गुमराह नहीं करता, बल्कि अगर एक इंसान बहुत ज़्यादा माल कमाए और उसे बहुत ज़्यादा अल्लाह की राह में खर्च करे तो वो उसके लिए बहुत बड़ी नेमत बनता है, उसके लिए आखिरत में निजात का सबब बनता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने अमीर होने की, मालदार बनने की, बिलियनियर बनने की पांच ऐसी दुआएं रखूं जो अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई है, आपसे साबित है। तो चलिए पहली दुआ से हम शुरू करते हैं। दुआ नंबर एक है, अल्लाहुम्मा अक्सिर माली व वलदी व बारिक ली फीमा आतैतनी, कि ए अल्लाह मुझे कसरत से माल और औलाद अता फरमाइए और आपने मुझे जो कुछ भी दिया है आप उसमें बरकत अता फरमाइए। ये दुआ आपको मिलेगी सही बुखारी की हदीस नंबर 6334 और सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1928 में। बढ़ते हैं दुआ नंबर दो की तरफ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्कन वासिआ व शिफाअन मिन कुल्ली दा, कि ए अल्लाह मैं आपसे नफ़ा बख्श इल्म और वसी रिज़्क यानी वास्ट बहुत ज़्यादा रिज़्क का और हर बीमारियों से शिफा का मैं अल्लाह ताला आपसे सवाल करता हूँ। ये दुआ आपको मिल जाएगी सुनन Ibn Maajah की हदीस नंबर 1018 में। दुआ नंबर तीन, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफा वल गिना, कि ए अल्लाह मैं आपसे हिदायत का, तकवे का, पाक दामनी का और गनी होने का सवाल करता हूँ, मतलब बहुत ज़्यादा माल, मालदार होने का सवाल करता हूँ। ये दुआ आपको मिल जाएगी सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2721 में। दुआ नंबर चार, अल्लाहुम्मा क्फिनी बिहलालिका अन हरामिका व अग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाका, कि ए अल्लाह मुझे अपने अपने पास से अपना हलाल रिज़्क अता करके हराम से बचा लीजिए और मुझे अपने अलावा दूसरों से गनी कर दीजिए, मुझे मालदार कर दीजिए। ये दुआ आपको मिलेगी सुनन तिरमिज़ी की हदीस नंबर 6563 में। अब बढ़ते हैं इस वीडियो की आखिरी दुआ यानी दुआ नंबर पाँच की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो दुआ, आखिरी दुआ जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, ये बहुत ही आसान है। हम में से हर कोई इंसान इसे याद करके इसे हर जगह, चाहे वो कहीं भी हो, चाहे वो स्कूल में हो, कॉलेज में हो, ट्यूशन में हो, बिजनेस पे हो, ऑफिस पे हो, घर में हो, कहीं भी हो, वो इसे पढ़ सकता है, कसरत से पढ़ सकता है। और वो आखिरी दुआ है अस्तगफार। जी हाँ, हम याद करें अल्लाह ताला ने सूरह नूह में फरमाया कि नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को नसीहत करते हुए कह रहे कि फ़कुल तुस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, कि तुम ए मेरी कौम अपने रब से माफ़ी मांगो, अपने रब से इस्तिगफार करो, उसकी तरफ रुजू करो, अस्तगफार करो। इन्नहु काना गफ्फारा, वो बेशक बहुत ज़्यादा गुनाहों को माफ़ करने वाला है। आगे क्या फरमाया नूह अलैहिस्सलाम ने कि जब तुम अस्तगफार करोगे तो इसका क्या फ़ायदा होगा, युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, तो अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर आसमान से बहुत सारी बारिश करेगा। वयुमदिदकुम बि अमवाल, और तुम्हें बहुत सारा माल अता करेगा। देखिए आयत पे गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो वर्ड लाया या नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नसीहत करते टाइम जो वर्ड यूज़ किया वो माल का नहीं, वो अमवाल का है, जो कि माल की जमा है, प्लूरल है अमवाल। वो वर्ड यहाँ पे यूज़ हुआ है कि अल्लाह तुम्हें थोड़ा नहीं बहुत माल अता करेगा। वयुमदिदकुम बि अमवालियु व बनीना व यजअल लकुम जन्नातियु व यजअल लकुम अनहारा, वो तुम्हें बहुत ज़्यादा माल देगा, वो तुम्हें बहुत ज़्यादा औलादे देगा, तुम्हें कई बागात देगा और कई नहरें भी देगा। तो ये है अस्तगफार का फ़ायदा। तो हमें स्पेशली जो ये आखिरी दुआ है इसका ख़ास तौर से एहतमाम करना चाहिए। और मैं ये उम्मीद करूँगा कि इससे पहले जो चार दुआएं मैंने आपको बताया हूँ वो चारों दुआ आप वीडियो पॉज करके, रिप्ले करके, बार बार देख के, रीस्टार्ट करके आप वो चारों दुआएं याद कर लेंगे इंशाल्लाह। और इस वीडियो को दूसरों से भी शेयर करेंगे ताकि हमारे साथ साथ हमारे दूसरे भाई भी ये जो पांच दुआएं बताई गई अमीर बनने की वो पढ़कर वो भी मालदार बन सकें। याद रहे ये बात कि दुआ ये कोई मामूली चीज़ नहीं, ये तकदीर को बदलती है। ऑथेंटिक हदीस से साबित है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह से एक पॉजिटिव उम्मीद रखें और इन दुआओं को कसरत से हम इनका एहतमाम करें, इन्हें पढ़ते रहें। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे। आमीन रब्बिल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।